साथियों, बीते दिनों मैं जहां जहां भी Rajasthan में गया, करीब करीब हर कोने में जाने को मौका मिला। मैंने छोटे छोटे बच्चों की भावनाओं को समझा, माताओं बहनों को सुना, यहाँ के राजनीति के खिलाड़ियों को सुना। हर प्रकार से एक ही गुंज सुनाई देती थी, एक ही बात सुनाई देती है, गहलोत जी, एक ही बात सुनाई देती है, गहलोत जी कोनी मिले वोट जी, गहलोत जी कोनी मिले वोट जी। और साथियों, इस चुनाव की एक और खास बात है। Rajasthan के इस चुनाव में हमारी माताओं, बहनों और बेटियों ने जिस प्रकार से भाजपा का झंडा उठा लिया है ना, वो काबिले दाद है जी। मैं देखता ही रह रहा हूं, जहां जहां मेरी नजर जा रही है, माताएं बहनें, माताएं बहनें, क्या कमाल कर दिया है। और ये मैंने पूरे Rajasthan में देखा है। Rajasthan की महिलाएं अब Congress सरकार को एक पल के लिए भी बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है। Rajasthan ने आज तक इससे बड़ी महिला विरोधी सरकार नहीं देखी है। इसलिए Rajasthan के जन जन ने Congress सरकार को उखाड़ फेंकने का संकल्प ले लिया है और अपनी सौगंध का मान रखना, ये तो Rajasthan की धरती की अपनी ताकत है और यहाँ की जनता उसे जानती भी है। और इसलिए कल मैंने ये डंके की चोट पर कहा है, Rajasthan में इस बार तो नहीं, कभी भी, ये शब्द मेरे याद रखना, देवउठी एकादशी को बोल रहा हूं, Deogarh में बोल रहा हूं, इस बार तो छोड़ दीजिए, अब Rajasthan में कभी भी गहलोत सरकार की वापसी नहीं होगी। मेरे परिवारजनों, Rajasthan की इस धरती का कण कण वीर वीरांगनाओं के शौर्य की गाथाओं से भरा पड़ा है जी। मगरा मेरवाड़ा का ये क्षेत्र तो महाराणा कुंभा, वीर शिरोमणि Maharana Pratap और Haldi Ghati के गौरव की भूमि है। हम तो पन्ना धाय की वीरता और सूझबूझ की गाथाएं सुनकर बड़े हुए हैं। ऐसे Rajasthan को Congress सरकार ने माताओं, बहनों, बेटियों पर अत्याचार के मामले में नंबर वन बना दिया। Congress के मुख्यमंत्री कहते हैं कि यहां बहनें बेटियां बलात्कार के, रेप के झूठे मामले दर्ज कराती है। क्या कोई भी Rajasthan का व्यक्ति मुख्यमंत्री की इस बात से सहमत हो सकता है? माताएं बहनें कोई सहमत हो सकता है? क्या भारत की कोई भी बेटी, Rajasthan छोड़ दीजिए, क्या कभी भी पुलिस थाने में जाकर के अपने चरित्र पर झूठे आरोप लगाने का काम क्या कभी कर सकती है? अरे मेरा देश तो ऐसा है, चरित्र के लिए जौहर करने के लिए निकल पड़ने की माताओं बहनों की। आप मुझे बताइए, इससे बड़ा गंभीर कोई आरोप हमारे माताओं बहनों पर हो सकता है?
क्या इससे बड़ा कोई गंभीर आरोप हमारे संस्कार पर हो सकता है? क्या कभी इससे बड़ा गंभीर आरोप हमारी संस्कृति पर हो सकता है? क्या कभी इससे बड़ा कोई आरोप हमारी परंपरा पर हो सकता है? जिन्होंने ऐसा आरोप लगाया है उनका क्या करोगे? क्या करोगे? क्या करोगे? क्या करोगे? ये चुनाव उनको सजा देने का चुनाव है और आपके एक वोट में उनको सजा देने की ताकत है। माताओं बहनों का अपमान करने वालों को सजा दोगे भाइयों? उनको सजा दोगे? करारी सजा दोगे? और गहलोत जी के एक सबसे करीबी मंत्री क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि Rajasthan मर्दों का प्रदेश है और इसलिए महिलाओं पर अत्याचार को वो वाजिब बताते हैं। मैं जरा आपका गुस्सा देखना चाहता हूं। जिस दिन से मैंने सुना है ना, मैं मेरे गुस्से को काबू में नहीं रख पाया हूं। आप मुझे बताइए, क्या किसी बलात्कारी को कोई भी मर्द कह सकता है क्या? उस पुरुष की सगी मां भी उस बेटे को भी मर्द कहेगी क्या? क्या ये मर्दों का अपमान है कि नहीं है? ये हमारे देश की मर्दानगी का अपमान है कि नहीं है? क्या ये बात ऐसे ही सुनकर के Rajasthan का पानी क्या इसको सह सकते हैं? सह सकते हैं? उपाय क्या है? उपाय क्या है? उपाय क्या है? सजा दीजिए दोस्तों, सजा दीजिए। ये सिर्फ सरकार बदलने का मुद्दा नहीं है, ये Congress के लोगों को सजा करने का मुद्दा है और वोट देकर के सजा कर करके Rajasthan ने दिखा देना चाहिए। दोस्तों, Congress ने Rajasthan के पुरुषों पर कितना बड़ा कलंक लगा दिया है। क्या ऐसी Congress को आप लोग माफ कर सकते हैं क्या? साथियों, अगर माफ नहीं कर सकते तो आवाज में दम क्यों नहीं है? धूप लग रही है क्या? ना ना, धूप लग रही है क्या? क्या Congress को माफ करोगे क्या? Congress को माफ करोगे क्या? ये गांव-गांव जाके बताओगे क्या? हर पुरुष मैदान में आएगा क्या? जो अपने आप को मर्द मानता है वो मैदान में आएगा क्या?